नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। 2024 लोकसभा चुनाव से पहले सभी दलों की तरफ से तैयारी की जा रही है। इसी बीच आपको बता दें, कई बड़े सर्वे या फिर कहा जाए कई बड़े ओपिनियन पोल भी सामने आ रहे हैं। अब जो हाल ही में एक बड़ा ओपिनियन पोल सामने आया है वो किया गया है एबीपी सी वोटर की तरफ से सर्वे सामने आया है, जिसको छत्तीसगढ़ के अंदर किया गया है और छत्तीसगढ़ की जनता से सवाल किया गया है कि आने वाले समय में 2024 लोकसभा चुनाव में किसको प्रधानमंत्री के नाते आप देखना चाहते हैं। क्योंकि छत्तीसगढ़ की अगर बात की जाए, आने वाले तीन से चार महीने में छत्तीसगढ़ में विधानसभा के भी चुनाव हैं और एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर भी इस बार जो है वो वहां पर अपना काम करेगा, ऐसा राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है। बहरहाल अब यहां पर अगर बात की जाए इस सर्वे की जो एबीपी न्यूज सी वोटर की तरफ से किया गया है, सबसे पहले इस सर्वे के बारे में आपको बता दूं, ये 18 जुलाई से लेकर के जो है 19 अगस्त तक, यानी कि एक महीने से ज्यादा समय जो है वो इस सर्वे में लिया गया है। इसमें अगर बात की जाए तो 11 लोकसभा सीट्स, क्योंकि 11 लोकसभा सीट्स हैं छत्तीसगढ़ में और 90 जो है वो विधानसभा सीट्स हैं, तो इन सभी को जो है वो यहाँ पर कवर किया गया है, यानी कि पूरे छत्तीसगढ़ में इस सर्वे को किया गया है। इसके अलावा अगर यहाँ पर बात की जाए तो ये जो सर्वे था ये फेस टू फेस सर्वे था, यानी कि इसमें सीधे जाकर के जो एबीपी सी वोटर की तरफ से लोगों से प्रत्यक्ष रूप से पूछा गया कि आप जो है किसको प्रधानमंत्री के नाते जो है यहां पर देखना चाहते हैं। आइए अब बात करते हैं, यहां पर सबसे पहला जो सवाल पूछा गया वो यहां पर पूछा गया कि PM की पसंद कौन आपके लिए। इसमें कई सारे ऑप्शंस जो है वो उनके लिए रखे गए। narendra modi जो है वो एक यहां पर ऑप्शन रखा गया। उसके अलावा अगर बात की जाए तो rahul gandhi यहां पर ऑप्शन रखा गया। उसके अलावा Arvind kejriwal का ऑप्शन रखा गया। या फिर बात की जाए तो uttar pradesh के मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ का ऑप्शन रखा गया, या फिर अदर का ऑप्शन रखा गया। आइए अब आपको बताते हैं इसमें यहाँ पर लोगों की तरफ से क्या राय जो है वो यहाँ पर दी गई है। इसमें सबसे पहले अगर बात की जाए अदर की, अदर में बहुत सारे चेहरे आते हैं, जैसे आप देख रहे हैं इस समय विपक्षी गठबंधन दल भी बना है, उसमें बहुत सारे चेहरे खुल करके सामने आ रहे हैं और उसमें उन्होंने कह भी दिया है कि अभी जो चीज़ सामने आ रही है कि अभी से कोई हो सकता है PM का चेहरा ना हो, जीत जाएंगे उसके बाद सांसद जो है तय करेंगे। तो अदर के नाते जो है यहाँ पर नाइन परसेंट जो है यहाँ पर लोग अदर का चेहरा चाह रहे हैं। इससे ऊपर अगर हम बढ़े तो यहाँ पर uttar pradesh के मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ तीन परसेंट लोग जो है उनको चाह रहे हैं कि वो प्रधानमंत्री बने। इससे ऊपर थोड़ा बढ़ते हैं तो जो आम आदमी पार्टी कह रही थी कि अब तो kejriwal ही बनेंगे, वही ऑप्शन है और वही टक्कर दे सकते हैं प्रधानमंत्री narendra modi को, उनको मिला है केवल छह परसेंट। केवल छह परसेंट लोग जो है वो Arvind kejriwal को चाह रहे हैं। BJP की बात की जाए तो दो चेहरे यहाँ पर ऑप्शन रखे गए थे BJP के, Yogi आदित्यनाथ तीन परसेंट, narendra modi उन पर भी हम आएंगे, उनको कितने परसेंट जनता चाह रही है। अब यहाँ अगर बात की राहुल गांधी की, जब संसद सदस्यता बहाल हुई Congress में एक अलग खुशी थी कि नहीं अब तो राहुल गांधी जो है वही जो है चेहरा बनेंगे। अशोक गहलोत ने भी इस ओर इशारा किया था। राहुल गांधी के लिए जब पूछा गया छत्तीसगढ़ में जहां पर Congress की ही सरकार है, आप सोचिए Congress की सरकार है, वहां ग्यारह लोकसभा सीटें वहां से आती हैं, तो केवल बीस परसेंट लोगों की चॉइस जो है वो यहां पर राहुल गांधी की है। केवल बीस परसेंट लोग चाह रहे हैं कि राहुल गांधी बने, यानी कि जितने लोगों से पूछा गया हर पांच में से केवल एक व्यक्ति चाह रहा है। अब बात करते हैं narendra modi की, तो राहुल गांधी को जितने लोग चाह रहे हैं प्रधानमंत्री बने, उनके तीन गुना से भी ज्यादा लोग, बासठ परसेंट जनता जो है वो चाह रही है कि narendra modi दोबारा से प्रधानमंत्री बने। पचास परसेंट से भी कई ज्यादा, बाकी सब एक तरफ। और इसमें अगर BJP एनडीए की आप बात करेंगे, बासठ में अगर आप ये तीन परसेंट जो है Yogi आदित्यनाथ का भी मिला देंगे तो ये पैंसठ परसेंट बन जाता है। तो ये जो है सर्वे किया गया। इसके अलावा अगर बात की जाए तो एक और यहाँ पर महत्वपूर्ण जो सवाल उनसे पूछा गया सर्वे में, उस पर भी यहाँ पर मैं आपको डेटा बताऊंगा। लेकिन इस समय अगर आप इस फिगर को देखेंगे, कहाँ एक तरफ narendra modi बासठ परसेंट अभी भी जो कहा जा रहा था बार बार, जब कुछ मुद्दा नहीं मिलता है तो कह देते हैं कि दस साल तो दे दिए narendra modi को, दस साल दे दिए, अब चेंज कर दीजिए, अब जो है मौका किसी और को दे दीजिए। उसके बावजूद यहां पर आप देखिए Congress शासित छत्तीसगढ़ में बासठ फीसदी परसेंट, बासठ परसेंट लोग जो हैं वो चाह रहे हैं कि narendra modi ही दोबारा से प्रधानमंत्री बने, और राहुल गांधी केवल बीस परसेंट लोगों का आंकड़ा यहां पर सामने आ रहा है जो राहुल गांधी को चाह रहे हैं। बहरहाल अब यहां पर आगे बढ़ते हैं। अब और भी जो यहां पर सवाल पूछा गया, यहां पर कई सारे ऑप्शन से। अब यहां पर एक डायरेक्ट सवाल पूछा गया कि अगर केवल आपके पास दो चॉइस हैं, narendra modi और राहुल गांधी, कि केवल यही दो ऑप्शंस हैं, अब इसमें आपको जो है प्रधानमंत्री चुनना है। इसमें फिर दो ऑप्शन और भी रखे गए कि या तो narendra modi, या तो राहुल गांधी, या तो दोनों नहीं, कि दोनों में से कोई नहीं चाहिए, और या फिर पता ही नहीं कुछ इस बारे में। तो ये जो है दूसरे सवाल में ये भी पूछा गया। आइए अब आपको बताते हैं कि इसमें जनता का क्या मूड निकल करके सामने आया है जब ये सर्वे किया गया। सबसे पहले बात की जाए जिन लोगों ने कहा कि पता नहीं, हमें तो पता ही नहीं इस बारे में कुछ, एक परसेंट लोग केवल थे जिन्होंने कहा नहीं इस बारे में कुछ नहीं पता है। इसके बाद जो लोग चाहते हैं कि दोनों ही नहीं, ना तो narendra modi ना ही rahul gandhi, इनकी संख्या भी काफ़ी कम थी, केवल चार परसेंट, यानी कि पाँच परसेंट में ये दोनों सिमट करके रह गए जिन्होंने इन दोनों के बारे में कोई उत्तर नहीं दिया। अब जिन लोगों ने rahul gandhi या फिर narendra modi इस बारे में जो उत्तर दिया है उसमें rahul gandhi की चॉइस अब यहां पर जो निकल करके सामने आ रही है केवल चौबीस परसेंट। आप देखिए, अब पहले हमने जो आपको डेटा दिखाया था उसमें अगर आप विपक्षी गठबंधन की बात करें तो उसमें बीस परसेंट rahul gandhi को मिल रहा था, छह परसेंट Arvind kejriwal को, अदर नौ परसेंट में था, उसमें भी कुछ विपक्षी गठबंधन के नेता हो सकते हैं। यानी कि उनको भी अगर बात की जाए अलग-अलग प्रधानमंत्री के चेहरे पर अगर वो मोहर लगा रहे हैं तो कलेक्टिवली rahul gandhi के चेहरे पर इतना ज़्यादा भरोसा जो है यहाँ पर नहीं किया जा रहा और केवल बीस से आगे जो है यहाँ पर चौबीस परसेंट पर ये निकले अगर कॉन्टेस्ट इन्हीं दोनों के बीच में रहता है तो। अब यहाँ पर बात करते हैं narendra modi की, तो बासठ परसेंट यहाँ पर उनको वोट मिला था जब बहुत सारे चेहरे थे। अब केवल इन दोनों के बीच अगर कॉन्टेस्ट होता है तो इकहत्तर परसेंट जनता, आप देखिए तीन गुना ज्यादा, कहां चौबीस परसेंट rahul gandhi, इकहत्तर परसेंट narendra modi, तीन गुना ज्यादा जनता जो प्यार है अभी भी दस साल के एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर के बावजूद केंद्र सरकार में narendra modi को चाहते हैं। और ये कहां का सर्वे, कहां से सर्वे निकल करके सामने आ रहा है? छत्तीसगढ़ से, जहां पर Congress की सरकार है, भूपेश बघेल सरकार चला रहे हैं और लगातार कह रहे हैं कि हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, दोबारा से सरकार रिपीट करेंगे। जनता उनको जिता करके लाई थी दो हज़ार अठारह में, वहां से ऐसे आंकड़े सामने निकल करके आना कहीं ना कहीं I N D I A जो विपक्षी गठबंधन बनाया गया है उसको कहीं ना कहीं बहुत बड़ा झटका जो है वो यहाँ पर देने का काम कर रहा है। और आप अगर यहाँ पर ये भी देखेंगे, जब छह ऑप्शन से छह ऑप्शंस में उस टाइम बीस परसेंट था rahul gandhi और अकेले में चौबीस आ गया, और यहाँ narendra modi बासठ परसेंट थे, इकहत्तर पर आ गए। तो आप यहाँ पर भी डिफरेंस जो है वो देख सकते हैं। और हमेशा कोई भी ऐसा ओपिनियन पोल हो उसमें मार्जिन ऑफ एरर जो है वो यहाँ पर बताना पड़ता है कि मार्जिन ऑफ एरर परसेंटेज कितनी रह सकती है अभी के सर्वे के मुताबिक। तो ये माइनस थ्री परसेंट से लेकर के प्लस फाइव परसेंट ये आंकड़ा दिया गया है, यानी कि इसमें माइनस थ्री से प्लस फाइव तक ही जो है यहाँ पर चेंज हो सकता है। उसमें भी दूर दूर तक narendra modi के आसपास कोई भी चेहरा जो है नजर नहीं आ रहा है। बहरहाल अब आपका क्या कहना है इस ओपिनियन पोल पर जो छत्तीसगढ़ में ग्यारह लोकसभा सीट या फिर कहा जाए नब्बे विधानसभा सीटों पर face to face ABP C voter की तरफ से सर्वे किया गया।
जिसमें प्रधानमंत्री की पसंद कौन एक तरफा narendra modi का नाम सामने आ रहा है 2024 लोकसभा चुनाव के लिए। आपकी क्या राय है? आप जरूर अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे HDV News के साथ। धन्यवाद।